Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बिल्कुल simple and healthy recipe poha. आप एंड तक ज़रूर देखिए। poha का नाम लेते ही सबसे पहले ख्याल आता है मूंगफली का, लेकिन आज इस रेसिपी में हम मूंगफली बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे। आप एक बार मेरे साथ मेरे स्टाइल से poha बनाकर देखिए, फिर हमें कमेंट बॉक्स में बताइए रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वन कप poha लेंगे। अब इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून नमक। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। poha धोने के लिए इसमें डालेंगे पानी। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि नमक पानी में अच्छे से घुल जाए और poha नमक वाले पानी को अब्जॉर्ब कर ले। पोहे को हम पानी में ज़्यादा देर नहीं रखेंगे, साथ ही पानी में से निकालेंगे। अगर हम खाली पानी से poha धोते तो poha फीका रह जाता। नमक के पानी से poha धोने से पोहे में नमक का स्वाद आ जाता है। इस तरीके से poha छन्नी में डालकर हल्के से प्रेस करेंगे ताकि इसमें का एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। poha रखते हैं साइड पे, चलते हैं अगले स्टेप पर। गैस पे रखेंगे पैन। अब इसमें डालेंगे वन टीस्पून वेजिटेबल ऑयल। मैं अपने कुकिंग में बिल्कुल कम तेल का इस्तेमाल करती हूँ, आप चाहे तो ऑयल की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें डालेंगे finely chopped half teaspoon ginger. अब इसमें डालेंगे finely chopped potato and onion. इसे लो फ्लेम पर वन मिनट तक फ्राई करेंगे। अब इसमें डालेंगे फाइनली चॉप्ड कैरेट। थर्टी से फोर्टी सेकंड तक लो फ्लेम पर फ्राई करने के बाद अब इसमें डालते हैं फाइनली चॉप्ड कॉलीफ्लावर। इसे भी थर्टी से फोर्टी सेकंड तक फ्राई करेंगे। फिर डालेंगे फाइनली चॉप्ड कैबेज। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। Finely chop green chillies as per taste. Low flame पर वेजिटेबल फिफ्टी परसेंट तक कुक होने तक पकाएंगे। देखिए वेजिटेबल फिफ्टी परसेंट तक कुक हो चुके हैं। अब इसमें डालेंगे सॉल्ट एज पर टेस्ट। हमने पोहे में भी नमक डाला था, इसीलिए नमक सिर्फ वेजिटेबल्स के लिए ही डालेंगे। अब इसमें डालेंगे one four teaspoon turmeric powder.
इसे अच्छे से मिक्स करते हुए लो फ्लेम पर एक मिनट तक पकाएंगे ताकि इसमें की हल्दी की स्मेल निकल जाए। अब इसमें डालेंगे मीडियम साइज़ के दो टमाटर फाइनली चॉप करके डालेंगे। मैंने टमाटर का स्किन निकाल के डाला है, आप चाहे तो स्किन के साथ भी डाल सकते हैं। इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से मिक्स करते हुए 30 से 40 सेकंड तक पकाएंगे। अब इसमें डालेंगे बॉइल्ड पीस। मैं इस रेसिपी में मूंगफली नहीं डाल रही हूँ, मूंगफली की प्लेस पे मटर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप इस रेसिपी में मूंगफली भी डालना चाहते हो तो सबसे पहले आप मूंगफली को फ्राई करके एक प्लेट में निकाल के रख लीजिए, फिर बाद में उसे ऐड कर दीजिए। मिक्स करते हुए इसे लो फ्लेम पर टमाटर गलने तक पकाएंगे। आप इस रेसिपी में अपनी चॉइस के हिसाब से कोई भी वेजिटेबल्स को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। आप चाहे तो पोहे को सिर्फ करी पत्ता, प्याज और हरी मिर्च के साथ भी बना सकते हैं। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए। टमाटर डालने के बाद लो फ्लेम पर इसे पकते हुए तकरीबन तीन मिनट हो चुके हैं। देखिए टमाटर अच्छे से पक चुके हैं, इसमें टमाटर बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा है। स्टार्टिंग में जो हमने पोहे को धो के रखा था उसे इसमें डालेंगे। हाथ से पोहे को खोलते हुए इसमें डालेंगे। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। फैमिली और फ्रेंड्स को भी शेयर कर दीजिए। साथ में बेल बटन भी प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं नए वीडियोस अपलोड करूं आपको उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। लो फ्लेम पर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे finely chop coriander leaves. Low flame पर इसे मिक्स करते हुए तकरीबन तीन से चार मिनट तक पकाएंगे ताकि सारे फ्लेवर्स पोहे में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। लो फ्लेम पर इसे पकते हुए चार मिनट हो चुके हैं। अब इसमें डालेंगे अनार के दाने। अनार के दाने ऑप्शनल है, आप नहीं डालना चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। poha को इंग्लिश में फ्लैट एंड राइस कहते हैं। तेलंगाना में अटकुलू और चुड़वा कहते हैं। चुड़वा बिल्कुल बारीक होता है, ये हल्का सा मोटा रहता है। इस रेसिपी में मोटा चुड़वा यूज़ करना है, बारीक चुड़वा बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे, वरना poha खिला खिला नहीं बन पाएगा। आपको आज की रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इस स्टेज पे आप फ्राई किए हुई मूंगफली डाल सकते हैं। वेजिटेबल्स में poha डाले हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। न्यूट्रिशियस poha तैयार हो चुका है। अब हम इसे डिश आउट करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं कोई मज़ेदार रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Bye bye.